So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, INDIAN COAST GUARD के रिगार्डिंग मैं इस वीडियो को बना रहा हूं एंड मैं बता देता हूं कि जो कैंडिडेट अभी घबरा रहे हैं कि सर स्टेज फर्स्ट पास करने के बाद में जब हम स्टेज सेकंड के लिए जाएंगे तब मुझे किन किन बातों का ध्यान में रखना है एंड किन किन बातों से मुझे रिजेक्ट कर सकते हैं, तो इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें एंड यदि आप नए हो तो चैनल को कर देना लाइक एंड सब्सक्राइब। और यदि आप आपने अभी तक मेरे telegram group को ज्वाइन नहीं किया है, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जल्दी से जाइए मेरे telegram group को ज्वाइन करिए। वहाँ पे मैं छोटे मोटे अपडेट जो देता हूँ वो आपको दे देता हूँ, ठीक है। तो common reason for rejection during document verification, तो इससे रिलेटेड बहुत सारे कैंडिडेट मुझे कमेंट कर रहे थे कि सर इससे रिगार्डिंग एक वीडियो बनाइए और मुझे हम लोगों को बताइए कि क्या-क्या रिजेक्शन हो सकते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट ने ये अपना एग्ज़ाम दिया होगा एंड उनका एग्ज़ाम निकलने का फुल फुल चांस बन रहा है, तो वो कैंडिडेट मुझे मैसेज कर रहे हैं कि सर डॉक्यूमेंट रिजेक्शन से रिलेटेड कुछ एक वीडियो बना दीजिए जिससे हम लोगों को पता चल जाए। तो वन बाई वन आज हम लोग देखेंगे कि रिजेक्शन किन किन बातों से मिलता है, कौन कौन से जो पॉइंट है वो हम लोगों को याद में रखना है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि कॉमन रीज़न क्या रहते हैं। देखो, सबसे पहले कॉमन रीज़न आपका रहता है कि किन किन बातों से आपको रिजेक्ट कर दिया जाता है स्टेज सेकंड के दौरान में और स्टेज थर्ड के दौरान में, ठीक है। तो सबसे पहला जो पॉइंट रहता है आपका जो ऑनलाइन फॉर्म रहता है, ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म रहता है। जब आप ऑनलाइन अपना एप्लीकेशन सबमिट करते हैं तो उसमें जो अपनी आपकी डिटेल भरी रहती है वो आप गलत भर देते हैं। अब गलत भरने का मतलब क्या है सर, मुझे ये समझा दीजिए। तो गलत भरने का मतलब ये है कि यदि आपके टेंथ में आपका नाम राम कुमार है, ठीक है, क्या है, राम कुमार है, एंड आपने जो एप्लीकेशन भरा हुआ है उसमें आपने क्या कर दिया है, आपने उस, उसमें अपना नाम भर दिया है सत्यम, ठीक है, धोखे से या किसी ऐसी इशू से भर गया है, तो अब नाम मिसमैच हो रहा है, यानी आपके टेंथ में नाम कुछ और है एंड आपने जब एप्लीकेशन फॉर्म को फिल किया है उसमें नाम कुछ और है। तो फ्रेंड्स आपको वहाँ पे हंड्रेड परसेंट आउट कर दिया जाएगा। यदि आपके पास ऐसी प्रॉब्लम है तो आप लोग स्टेज सेकेंड अपना मत देने जाइएगा, ठीक है। उसके बाद आपके फादर्स नेम, ठीक है, आपके पिता का नाम जो रहता है वो मिस्टेक करता है, यानी कि आपके पिता का नेम एप्लीकेशन में और कुछ रहता है और टेंथ यानी कि आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उनके जो सर्टिफिकेट है उनमें फादर का नाम अलग रहता है, तो वहाँ पे अगर मिसमैच हुआ तो आपको हंड्रेड परसेंट आउट कर दिया जाएगा विदाउट कोई रीज़न दिए हुए, ठीक है। आप लोग बेक आप लोग बेकार में वहाँ पर मत जाइएगा, ठीक है, अपना टाइम वेस्ट करने के लिए, क्योंकि बहुत बड़ी आपका मिस्टेक हो चुकी है, यानी कि आपका जो डाटा है वो मिसमैच हो चुका है, ठीक है।
उसके बाद मम्मी का नाम, जैसे हम लोग बोलते हैं मदर्स नेम, ठीक है, mother name आपका मिसमैच नहीं होना चाहिए, अगर मिसमैच हुआ तो आपको वहाँ से आउट कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप जो अपना आइडेंटिफिकेशन जो सर्टिफिकेट लगाते हैं, जैसे आधार कार्ड हुआ, पैन कार्ड हुआ, ड्राइविंग लाइसेंस एंड अदर्स जितने भी आपके आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट हैं, उनमें जो आपका नेम है, फादर्स नेम है, मदर्स नेम है एंड डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है बंदों को डेट ऑफ बर्थ में, क्योंकि जो बंदे होते हैं वो डेट ऑफ बर्थ को गलत भर देते हैं, यानी कि धोखे से उनसे गलत भर दिया भर, भरा जाता है। एंड वहाँ पे जो स्टेज जो सेकेंड रहता है उसके दौरान में उन्हें वहाँ से आउट कर दिया जाता है। एंड वो अपने क्या ही बोल सकते हैं कि कितने दुखी होते होंगे जब वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आउट कर दिए जाते होंगे, ठीक है। उसके बाद ये हो गया आपका फर्स्ट पॉइंट। उसके बाद सेकंड पॉइंट मैं बता चुका हूँ, डेट ऑफ बर्थ यानी कि DO भी आपका सभी डॉक्यूमेंट में सेम होना चाहिए, बिल्कुल। अगर आपका डिफरेंस हुआ, डिफरेंट हुआ मतलब आपका टेंथ में कुछ और, ट्वेल्थ में कुछ और एंड अपने एप्लीकेशन में कुछ और भरा हुआ, तो आपको वहाँ पे हंड्रेड परसेंट आउट करने के फुल फुल चांस हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद फादर्स नेम बता चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद आता है आपका non submission of record original document. जब आप स्टेज सेकंड के लिए जाएंगे, ठीक है, कहीं भी पड़े आपका स्टेज सेकंड, जब आप स्टेज सेकंड के लिए जाएंगे तो आपका सबसे पहले फिजिकल होगा, यानी कि फिजिकल होगा, ठीक है। फिजिकल होने के बाद में आपका फिजिकल होने के बाद में आपका ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन थोड़ा हार्ड होता है, यानी कि छोटी-छोटी चीज़ें देखकर आपको आगे बढ़ाया जाता है। अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में गए एंड आपने जो डॉक्यूमेंट है, जैसे आप आधार कार्ड हुआ आपका, ठीक है, हम एक नॉर्मल सा एक डॉक्यूमेंट ले लेते हैं, आधार कार्ड हुआ, ठीक है। आधार कार्ड आप क्या लेके गए कि उसकी जो है आपने फ़ोटो कॉपी करा के लेके गए, ठीक है, फ़ोटो कॉपी करा के लेके गए और आप जो ओरिजिनल जो है आपके पास वो आप लेके नहीं गए, तो वहाँ पे आपको आउट कर दिया जाएगा। डायरेक्ट उन्होंने खुद बोला है अपने नोटिफिकेशन में कि non submission of record original document, यदि आपने जो मांगे गए हैं डॉक्यूमेंट उन्हें अगर आपने ओरिजिनल फॉर्मेट में सबमिट नहीं किया तो आपको वहाँ पे आउट कर दिया जाएगा, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद जैसे एक्सपायर्ड कास्ट सर्टिफिकेट होता है, जैसे ई डब्ल्यू एस वालों का ई डब्ल्यू एस वालों का होता है E W S certificate, O B C वालों के लिए O B C certificate non creamy layer, ठीक है, तो ये होता है। And S C S T वालों के लिए भी एक सर्टिफिकेट होता है। तो ये क्या होना होने चाहिए, ये आपके होने चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल के, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट लेवल के आपके पास ये होने चाहिए। यदि आप स्टेट गवर्नमेंट के हुए तो वहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट आउट कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपके जो ओरिजिनल, यानी कि एक बात और बता देता हूँ कि जैसे आपके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट हुआ, ओ बी सी सर्टिफिकेट हुआ, S C S T certificate हुआ, वो अगर आपका एक्सपायर है, यानी कि आपने एक्सपायर उसके एक्सपायर होने से एक दिन पहले आपने यदि अपना कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बनवाया है और जैसे आज एक्सपायर होना है और कल आपने अगर नहीं बनवाया है और आपने कल बनवा लिया है तो फ्रेंड्स वहाँ पे आपको मिस्टेक होगा, यानी कि एक्सपायर होने से एक दिन पहले, ठीक है, एक्सपायर होने से एक दिन पहले उसकी जो वैलिडिटी है वो चालू हो जानी चाहिए, तभी आपका वहाँ पे मान किया जाएगा, ठीक है। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम किसी कैंडिडेट को होती है तो मुझे वो पर्सनल कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकता है, उसके लिए भी मैं आपको एक ऐसा रूल्स बता दूँगा जो आप लोग वहाँ पे बाहर नहीं होंगे, ठीक है। उसके बाद education document issue by authorised board university, ठीक है, ये बहुत बड़ा पॉइंट रहता है कि कैंडिडेट फेक अपनी जो मार्कशीट रहती है वो लेके जाते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट होते हैं जो फेक लेके जाते हैं। तो फ्रेंड्स पहले बता देता हूँ कि ऑथराइज्ड होनी चाहिए, या तो वो किसी बोर्ड से, स्टेट बोर्ड से या आपकी यूनिवर्सिटी के द्वारा वो ऑथराइज्ड होनी चाहिए। उसके बाद रॉन्ग कैटेगरी, जैसे बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं, ऐसा मेरे साथ भी हुआ है कि मैंने क्या किया था कि जैसे हम ओबीसी से बिलोंग करते हैं या ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं, एससी एसटी से बिलोंग करते हैं, तो क्या करते हैं बंदे जो एससी से बिलोंग करते हैं उनसे धोखे से क्या डल जाता है, ओबीसी डल जाता है। एंड जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं उनका क्या एससी डल जाता है या एसटी डल जाता है। तो ये जो मिसमैच डेटा रहता है, यानी कि यदि आप ओबीसी हैं तो ओबीसी में ही और ओबीसी कैटेगरी से ही फॉर्म डालिएगा, एंड अगर एससी हैं तो आप एससी कैटेगरी से फॉर्म डालिएगा डालिएगा, ठीक है। क्या होता है कि यहाँ पे जो कैटेगरी होती है वो चेंज हो जाती है, यानी कि एससी वाला ओबीसी में चला जाता है एंड ओबीसी वाला एससी एसटी में चला जाता है। जब क्या होता है कि जो कैंडिडेट एससी वाला होता है वो ओबीसी में जाता है, तो वहाँ पर जो रिक्वायर्ड ज़रूरत होती है वो ओबीसी सर्टिफिकेट की होती है, क्योंकि आपने एससी की जगह पे ओबीसी किया है तो ओबीसी का जो सर्टिफिकेट होता है वो नहीं बनवा पाते हैं, तो वहाँ पे उन्हें रिजेक्शन मिल जाता है, ठीक है। कोई भी अगर आप लोगों को छोटा सा छोटा कोई अगर प्रॉब्लम बनता है तो कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं कि the mark for each subject and aggregate, यानी कि कुछ कैंडिडेट ऐसे होते हैं कि अपना जैसे मान लीजिए किसी के नंबर हैं 505 नंबर हैं, ठीक है, जो आपके टेंथ के अनुसार में या ट्वेल्थ के अनुसार में, ठीक है, ट्वेल्थ की मार्कशीट या टेंथ की मार्कशीट में जो आपके नंबर है वो 505 हैं। उन्होंने क्या किया कि गलती से 508 हो गए उनसे, ठीक है, गलती से 508 नंबर हो गए या गलती से 504 नंबर हो गए, यानी एक नंबर यहाँ पे कम हुआ एंड यहाँ पे तीन नंबर उनके ज़्यादा हो गए, ठीक है। क्या हुआ, तीन नंबर ज़्यादा है, यहाँ पे एक नंबर आपका कम हो गया। तो देखो किस तरह से यहाँ पे बच, बचा जा सकता है। अगर आपके नंबर 505 थे एंड आपने क्या किया कि तीन नंबर बढ़ा के 508 नंबर कर दिए, तो उस कैंडिडेट को थोड़ा प्रॉब्लम रहता है एंड वहाँ पे आउट भी हो सकता है। अगर क्या हुआ कि कैंडिडेट ने 504 नंबर किए, ठीक है, 504 नंबर यानी कि माइनस का एक कर दिया, यानी कि एक नंबर कम किया, तो वहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट ले लिया जाएगा, वहाँ पे आपको आउट नहीं किया जाएगा, क्योंकि जो कैटेगरी है उससे अपने नीचे अपना जो परसेंटेज डेटा है वो दिया है एंड वहाँ पे जो निकल रहा है वो आपका एक परसेंट ज़्यादा निकल रहा है, तो वहाँ पे आपको लेने का फुल फुल चांस बन जाता है, ठीक है। उसके बाद Photograph in the application form does not match with the candidate, यानी कि जो आपका फ़ोटोग्राफ है यानी फ़ोटो है वो आपका मिसमैच नहीं होना चाहिए। अगर हुआ तो आपको वहाँ पे आउट कर दिया जाएगा, ठीक है। वो समझ सकते हैं आप लोग। आप लोग फ़ोटो जो है जो आप एप्लीकेशन में लगाते हैं वही फ़ोटो वहाँ पे लेके आपको जानी है। प्लस सिग्नेचर, बायोमेट्रिक्स जिसे बोलते हैं, ठीक है, सिग्नेचर भी आपके वहाँ पे मैच होने चाहिए, तभी आपको वहाँ पे एंट्री मिलेगी, ठीक है। सबसे पहले यही काम होता है कि फ़ोटो चेक होती है, उसके बाद सिग्नेचर आपका चेक होता है, तो ये है। उसके बाद आपका आइडेंटिटी प्रूफ, मैं बता बता चुका हूँ कि कैंडिडेट होते हैं जो आधार कार्ड, जैसे वहाँ पे नॉर्मली आधार कार्ड बहुत सारे कैंडिडेट आधार कार्ड लगाते हैं, पर क्या होता है कि जब वो स्टेज सेकंड के लिए जाते हैं तो वहाँ पे पैन कार्ड लेके जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये आप लोग मत करिएगा, आपको आउट कर दिया जाएगा। वहाँ पे क्या होता है कि छोटी छोटी मिस्टेक मिस्टेक जो होती हैं वो देखी जाती हैं एंड उसी कैंडिडेट को वहाँ से आउट कर दिया जाता है। उसके बाद not in possession of colour print out admit card and e e admit card, यानी कि यदि आप ई एडमिट कार्ड, जब आप स्टेज फर्स्ट का एडमिट कार्ड एग्ज़ाम देने गए थे, यदि आप वहाँ पे जो ई एडमिट कार्ड है वो आप कलर लेके नहीं गए, क्या कलर लेके नहीं गए, तो वहाँ पे आपको आउट कर दिया जाएगा, क्योंकि जो कलर प्रिंट आउट मांगा जाता है वो ऑफिशियली मांगा जाता है, ठीक है। तो कलर वहाँ पे आप लेके जाइएगा एंड आपको वहाँ पे पास कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद मिसमैच बायोमेट्रिक्स वहाँ पे आउट कर दिया जाएगा। प्लस अगर आप non reporting on the day, यानी कि डे से अगर जैसे मान लीजिए आपका फिजिकल दस तारीख को है एंड आप वहाँ पे ग्यारह तारीख को पहुँच रहे हैं, तो भाई आपको हंड्रेड परसेंट आउट किया जाएगा, क्योंकि आप टाइम से नहीं गए, यानी कि एक दिन बाद गए। तो ये रहता है, मतलब छोटी मोटी मिस्टेक जो रहती हैं वो प्रॉब्लम करती हैं, ठीक है। और ये था एंड आप लोग देख सकते हैं इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर, या आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके जैसे ही आप जाएंगे इसके ऑफिशियली वेबसाइट पर और रिजेक्शन रीजन पर जाएंगे तो वहाँ पे आपको इस प्रकार से एक पीडीएफ खुल के आ जाएगा। फिर आप क्लिक here करके यहाँ पे चेक कर सकते हैं, या आपको अभी देखना है तो मेरी telegram group पर मैंने शेयर कर दिया है, तो आप लोग देख भी सकते हैं, ठीक है। तो I hope, आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया आया हो तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, और यदि चैनल पर नए आए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब। इसी प्रकार से आपको लगातार वीडियो एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलता रहता है। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।